नमस्कार साथियों, Emitra YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के video हम आपको बताने वाले हैं pradhanmantri kissan Samman Nidhi Yojana की 13वीं किस्त का आपके खातों में पैसा जब भी आएगा, यहाँ पर कुछ अपडेट दिए हुए हैं, आप उन कामों को पूरा करवा लेंगे तभी आपका 13वीं किस्त का पैसा आपके खाते में ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो क्या है ये अपडेट्स, इन सब की जानकारी हम आपको video के माध्यम से देंगे। Video में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा अनुरोध है, यदि आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हमारे YouTube चैनल पर इस प्रकार की अपडेट आपको सबसे पहले देखने को मिलती है। तो चलिए साथियों, video में आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री किसान योजना इस दिन खाते में आएगी 13वीं किस्त, पर इन किसानों को नहीं मिलेगा 13वीं किस्त का लाभ। तो दोस्तों, आपकी यहाँ पर डेट भी दी गई है कि कब आपकी 13वीं किस्त का पैसा आएगा और किन किसानों को इसका लाभ नहीं मिलेगा, यह सब जानकारी हम आपको video के माध्यम से बताएँगे। तो चलिए साथियों, आगे बढ़ते हैं। क्या है इसमें अपडेट, पूरी जानकारी को हम आपको बताएँगे। pmkisan अपडेट, केंद्र सरकार ने किसान pmkisan योजना, केंद्र सरकार ने pmkisan योजना के सभी लाभार्थियों के लिए अपने pmkisan खाते की ई केवाईसी करवाना अनिवार्य कर दिया। सरकार ने pmkisan खाते की ई केवाईसी करवाने के लिए आखिरी आखिरी तारीख 31 जुलाई 2022 तय की थी। तो दोस्तों, एक सबसे बड़ी अपडेट तो इसमें यही है, आपको अपने pmkisan खाते की ई केवाईसी कराना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप अपने पीएम खाते की ई केवाईसी ज़रूर करा लें, क्योंकि ये केंद्र सरकार ने साथियों आपके लिए सभी के लिए लागू कर दिया है। और चलिए साथियों, और क्या है इसमें अपडेट। नई दिल्ली, केंद्र सरकार ने देश के किसानों को आर्थिक मदद देने के लिए कई तरह की योजनाएँ शुरू की हैं। किसानों के हित का ध्यान में रखते हुए साल 2018 में केंद्र सरकार ने pmkisan योजना की शुरुआत की थी। अब तक इस योजना से करोड़ों किसानों को लाभ मिल चुका है या जुड़ चुके हैं, जिन्हें pmkisansammannidhi योजना के रूप में 2000 रुपये की आर्थिक मदद प्रदान की जाती है। तो हर साल आपके लिए 2000 रुपये आपके दोस्तों तीन किस्तों में दो दो हज़ार रुपये, मतलब साथियों आपके छः हज़ार रुपये की किस्त आपको जारी की जाती है हर साल। अब आगे बात करते हैं और क्या अपडेट है इसमें। तो ये तो साथियों योजना के बारे में जानकारी थी। इन किसानों की अटक सकती है 13वीं किस्त का पैसा। तो दोस्तों, किन किसानों को 13वीं किस्त का पैसा नहीं मिलेगा, यहाँ पर यह जानकारी दी गई है। हाल ही में केंद्र सरकार ने pmkisan योजना के सभी लाभार्थियों के लिए अपने pmkisan खाते की ई केवाईसी करवाना अनिवार्य कर दिया है। तो ई केवाईसी करवाना अनिवार्य कर दिया, आपको अपने खाते की ई केवाईसी जरूर करवा लेनी होगी, तभी आपको 13वीं किस्त का पैसा मिलेगा।
सरकार ने pmkisan खाते की ई के वाई सी कराने के लिए आखिरी तारीख इकतीस जुलाई 2022 तय की थी। जिन किसानों ने इस तारीख समय सीमा के भीतर अपने pmkisan खाते की ई के वाई सी नहीं करवाई है, उन्हें की तेरहवीं किस्त का पैसा साथियों अटक सकता है या नहीं मिलेगा। इस तरह आप चेक कर सकते हैं अपनी pmkisan योजना का स्टेटस। अब आपको अपना स्टेटस किस प्रकार से चेक करना, आपको इसका पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये जानकारी हम आपको बताते हैं। pmkisan योजना के तहत, pmkisan योजना के तहत तेरहवीं किस्त का स्टेटस चेक करने के लिए सबसे पहले pmkisan की आधारिक वेबसाइट, तो आपको इस वेबसाइट पर साथियों आपको जाना होगा H double T P S P M Kisan dot G O V dot in पर। इस पर दोस्तों आपको जाना है, विजिट करना होगा। उसके बाद आपको होम पेज पर फार्मर कॉर्नर का उपलब्ध बेनिफिशरी, आपको दोस्तों वहाँ पर होम पेज पर फार्मर कॉर्नर में एक बेनिफिशरी का साथियों आपको एक ऑप्शन मिलेगा, उस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। तो दोस्तों इस video के डिस्क्रिप्शन हम इसकी लिंक भी दे देंगे, आपको किस प्रकार से बेनिफिशरी स्टेटस चेक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर राज्य, जिला, तहसील और गांव की आपका जानकारी सेलेक्ट करनी होगी। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सारी जानकारी सारी जानकारी सबमिट करने के बाद आपकी स्क्रीन पर एक लिस्ट खुलकर सामने आ जाएगी। इस लिस्ट में आप अपना साथियों नाम चेक कर सकते हो। इस प्रकार से दोस्तों आप अपना इस लिस्ट में नाम चेक कर सकते हो कि आपका पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। और दोस्तों जिन लोगों ने ई के वाई सी नहीं कराई उनको तेरहवीं किस्त का पैसा साथियों नहीं मिलेगा। तो ये जानकारी थी जो कि दोस्तों जी हिंदुस्तान की तरफ से दी गई है, तो जो आपको हमने सबसे पहले रूबरू करा दिए इस जानकारी से। तो साथियों आज के video में इतना ही काफ़ी। दोस्तों आपको pmkisan का स्टेटस जरूर चेक कर लेना है, क्योंकि आपकी तेरहवीं किस्त का पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा ये जानकारी आपको ज़रूर देख लेनी होगी। तो साथियों आज के video में इतना ही काफ़ी। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट अपडेट के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।